Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं बिहार Current Affairs August 2023 के बारे में। आप जानते हैं कि बिहार से रिलेटेड हर महीने की Current Affairs इंडिविजुअली और सेपरेटली डिस्कस की जाती है आप लोगों के साथ। इससे पहले हम जुलाई 2023 कवर अप कर चुके हैं, आज अगस्त के बारे में बात करेंगे। जो जो इंपॉर्टेंट न्यूज रही है बिहार से रिलेटेड आपके बिहार के हर एक एग्जाम के लिए, चाहे बिहार कांस्टेबल का हो, बिहार एसआई का हो, बिहार टीचिंग का एग्जाम हो या bpsc का या कोई भी एग्जाम आपके पास बिहार से रिलेटेड है अगर, तो इस Current Affairs को जरूर देख लीजिए एक बार, क्योंकि बिहार एग्जाम्स के अंदर इस तरह के सवाल जरूर पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं जल्दी से इन सवालों के बारे में, क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे पास रहेंगे यहाँ पर। पहला सवाल है कि परिवहन विभाग द्वारा हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार ई चालान यानी कि ऑनलाइन चालान के मामले में जो राजस्व मिला है, जो इनकम जनरेट हुई बिहार राज्य की, उस स्थान पर कौन से नंबर पर रहा है वो, तो याद रखेंगे। देखिए यहां पर जो सबसे ज्यादा ऑनलाइन चालान की बात की गई है सर, और ऑनलाइन चालान में राजस्थान की आय जो है स्टेट के अंदर राजस्थान नंबर वन पर होगा। लेकिन बात जब बिहार की आती है सर, बिहार जो होगा वो पांचवें पायदान पर होगा, फिफ्थ पोजीशन पर होगा। याद रखेंगे कि पांचवा नंबर जो मिला है वो बिहार को मिला है भाई। चलिए इसे याद रखेंगे। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बिहार पांचवें स्थान पर रहेगा। सेकंड क्वेश्चन है कि हाल ही में बिहार के किस जिले की रोहिणी झा को मिसेज इंडिया 2023 चुना गया है? तो बिहार से इस बार मिसेज इंडिया 2023 का टाइटल जीतने वाली जो महिला है उनका नाम होगा यहां पर रोश-, रोहिणी झा। लेकिन ये बिहार में कहां से बिलोंग करती है, तो याद रखिएगा बिहार के सहरसा से बिलोंग करती है। तो बिहार के सहरसा से बिलोंग करने वाली ये जो महिला हैं ये इस बार क्या बनी है सर, रोहिणी झा जो हैं मिसेज इंडिया 2023 बनी है। किस उच्च न्यायालय ने बिहार में जाति आधारित सर्वेक्षण को फिर से शुरू करने का आदेश दिया है? आप जानते हैं कि बिहार में जातिगत जनगणना कराई जा रही, इसका पहला चरण पूरा कर लिया गया और दूसरा चरण होने पर इस पर रोक लगा दी गई और बाद में इस रोक को हटा दी भी गया। तो याद रखेंगे ये काम किसका होगा, ये हाईकोर्ट का होगा, ये उच्च न्यायालय का होगा। और बिहार संबंधित मामलों में बिहार में यानी कि पटना उच्च न्यायालय जो है, और हम जानते हैं सर इसके नए चीफ जस्टिस भी बने हैं 2023 के अंदर, उनका भी नाम आपको याद करना जरूरी होगा बिल्कुल। तो यहां पर पटना हाईकोर्ट ने बिहार में जाति आधारित जनगणना को फिर से शुरू करने का आदेश दे दिया है। हाल ही में किस राज्य के राजमार्गों को उन्नत बनाने के लिए एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक और भारत सरकार के बीच में दो सौ पिचानवे मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए? आप जानते हैं कि एडीबी क्या है सर?
एशियन डेवलपमेंट बैंक जो एशियाई कंट्रीज के लिए मोस्टली लोन प्रोवाइड करता है, ग्रांट्स प्रोवाइड करता है डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए, और इसका मुख्यालय मनीला में है जो फिलीपींस की राजधानी है। इसके अंदर दुनिया के 68 कंट्रीज है, इंडिया और एशिया के अलावा इसमें आउटसाइड एशियन कंट्रीज भी शामिल हैं। और इसके अंदर मसत सुगु असाकावा जो कि जापान से आते हैं वो इसके अध्यक्ष बने हुए हैं। तो बिहार की सड़कों का निर्माण करने के लिए, बिहार में डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए यहाँ पर 295 मिलियन डॉलर्स का ऋण समझौता ये भारत सरकार और एडीबी के बीच में हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। हाल ही में एक रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य की बिजली कंपनी पिछले पैंसठ वर्षों के इतिहास में पहली बार मुनाफे में आई है, यानी पहली बार प्रॉफिट हुआ ऐसी कंपनीज को लास्ट 65 इयर्स के बारे में बात की गई। आप जानते हैं सर, क्योंकि जनरली तौर पर बिजली कंपनीज जो हैं वो आपको लाइट्स प्रोवाइड करती हैं और मोस्टली वो लॉस में रहती हैं, क्योंकि सरकार की वजह से वो कम रेट पर आपको पर यूनिट बिजली का रेट काफी कम रखना पड़ता है। लेकिन अब धीरे धीरे कंपनीज हैं अपने अलग अलग ऑल्टरनेट्स चुन रही हैं, अलग अलग ऑल्टरनेट के माध्यम से काम कर रही हैं एक्चुअली। और यहाँ पर बात हो रही है सर बिहार की उस बिजली कंपनी की जो पैंसठ साल के बाद अब प्रॉफिट में आई है। तो याद रखेंगे भाई यहाँ पर अगले क्वेश्चन को देखेंगे। बिहार के किस जिले की खुशबू झा जो है महिला नेता पुरस्कार यानी वुमेन लीडर्स अवार्ड के अंदर लीडरशिप अवार्ड के लिए सम्मानित की गई। तो एक हमारी रोहिणी झा का नाम इंपॉर्टेंट है और दूसरा यहाँ पर खुशबू झा का नाम इंपॉर्टेंट है। और जो खुशबू झा है ये भी सर सहरसा जिले से ही बिलोंग करती हैं, जो महिला नेता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो कहां से होंगी? सहरसा जिले से होंगी। अगला क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार ने गेंडा संरक्षण के लिए यानी कि राइनोज कंजर्वेशन के लिए टास्क फोर्स एक योजना बना रही है, एक टास्क फोर्स बनाने की योजना बनाई है। बेसिकली ये टास्क फोर्स क्या काम करेगी, किस प्रकार से गेंडा संरक्षण किया जा सकता है राज्य के अंदर, और साथ में वल्चर कंजर्वेशन की बात भी हो रही है सर। वल्चर जिन्हें एशियन किंग कहा जाता है एक्चुअल में, जिसे गिद्ध कहते हैं आप हिंदी में, बेसिकली उसकी शुरुआत की जा रही है यहां पर संरक्षण के लिए। तो बात बिहार सरकार की हो रही है, बिहार द्वारा गेंडा संरक्षण के लिए एक टास्क फोर्स बनाई जाएगी। अगला क्वेश्चन है, बिहार में जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कितने रुपए की निकासी एवं व्यय को मंजूरी दे दी है, यानी हम कितने पैसा निकाल सकते हैं बिहार के इस कंसोलिडेटेड फंड से। आप जानते हैं कोई भी पैसा खर्च किया जाए तो वो कंसोलिडेटेड फंड से किया जाता है और इसे कंसोलिडेटेड फंड से निकालकर हम खर्च कर सकते हैं। इस बात के लिए विधानसभा की मंजूरी, यानी कि यहां पर जो विधान परिषद होगी, क्योंकि बिहार में दोनों ही हैं, विधानसभा और विधान परिषद दोनों हैं, यहां पर विधायिका की मंजूरी जरूरी होगी। और यहाँ 30.15 यानी लगभग तीस दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए जो है वो यहां पर देने होंगे, जो कि जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए होंगे। लेकिन ये वैल्यूज इतनी क्लोज है, याद रखिएगा, यहाँ तीस दशमलव एक पांच और यहाँ तीस दशमलव एक छह, और अगर आप राउंड फिगर में जाएंगे तो आप किधर भी जा सकते हैं, तो इसलिए कंफ्यूजन में है भाई यहाँ पर थोड़ा सा, क्योंकि इतने क्लोज आंसर आते नहीं है। वैसे तीस इकतीस करोड़ भी होता तो आंसर हो जाता, यहाँ पर थर्टी पॉइंट वन सिक्स भी हो सकता है, क्योंकि वो इसी के नियर बाई ज्यादा आंसर रहेगा, इसीलिए याद रखेंगे तीस दशमलव एक छह करोड़ कह सकते हो। हाल ही में अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर के 508 रेलवे स्टेशनों का यहां पर शुरुआत शिलान्यास कर दिया गया। एक्चुअल में एक योजना लाई गई सरकार द्वारा अमृत भारत स्टेशन योजना के नाम से, और इसमें 1275 रेलवे स्टेशनों को पहले चुना गया, जिसमें छियासी, छियासी बिहार के हैं। लेकिन इस छियासी में से अभी उनचास पर इसकी शुरुआत कर दी गई और बाकी स्टेशनों को अगले फेज में यानी अगली बार में शुरू करेंगे, क्योंकि बारह सौ पचहत्तर में से अभी पाँच सौ आठ पर ही इसका शिलान्यास किया गया है। तो बिहार के कितने होंगे सर? यहाँ पर अड़तालीस होंगे, उनचास होंगे, याद रखिएगा। तो ये जो आंसर आपके पास रहेगा रिसेंट के लिए सर, अभी उनचास बिहार के, पचपन है उत्तर प्रदेश के, आपका पड़ोसी राज्य जो बनेगा वहां के पचपन पर शिलान्यास किया गया, जबकि यूपी के एक सौ उनचास टोटल लिए गए हैं इसमें। तो याद रहेगा अमृत भारत स्टेशन योजना रेलवे के द्वारा शुरू की गई योजना है, रेलवे के स्टेशनों को बेटर बनाने के लिए। हाल ही में पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर गांधी मैदान पटना में कितनी विभागों की झांकियां निकाली गई? जो अलग-अलग डिपार्टमेंट से बिहार सरकार के उनके डिपार्टमेंट्स की झांकियां निकाली गई। बिहार में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया पटना के गांधी मैदान में, और यहां पर तेरह अलग-अलग विभागों की झांकियां निकाली गई थी। ठीक है भाई, ये याद रहेगी बात कि यहां पर जो अलग-अलग विभाग हैं सर, उनकी जो झांकियां हैं वो निकाली गई, और यहां पर तेरह अलग-अलग विभागों की टैब्लूज निकाली गई थी। चलिए आगे देखते हैं। आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत बिहार में कहां पर क्रांति तीर्थ कार्यक्रम का आयोजन किया गया? तो बिहार में वो लोग जो जिन्होंने आजादी के लिए अपने आप को बलिदान दिया है, शहीद हो गए देश की आजादी के लिए, ऐसे लोगों के लिए देखो यहाँ पर आजादी का अमृत महोत्सव भी मनाया जा रहा है, क्योंकि हमारी आजादी के पचहत्तर इयर्स कंप्लीट हो गए, वो सेलिब्रेशन हो रहा है। और यहाँ पर क्रांति तीर्थ नाम का एक कार्यक्रम किया गया है, जो कि एक्चुअल में चंद्रगुप्त इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में किया गया। अगर सवाल जीके में पूछता है तो ये पूछेगा कि चंद्रगुप्त इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट कहां पर आता है, तो भी याद रखिएगा ये यू बिहार के अंदर पटना में बना हुआ है सर एक्चुअली। तो पटना के अंदर चंद्रगुप्त इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में ये क्रांति तीर्थ कार्यक्रम का आयोजन किया गया था आजादी के उपलक्ष्य में।
किस राज्य में कला प्रदर्शनी है टुगेदर वी आर्ट की शुरुआत की गई है? तो टुगेदर वी आर्ट के नाम से यहाँ पर एक कला प्रदर्शनी है, इसका आयोजन किया गया, याद रखिएगा। और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ है मैं बताऊं, इसका आयोजन बिहार म्यूजियम में हुआ है। अब ये बिहार म्यूजियम यानी बिहार संग्रहालय कहाँ बना हुआ है, तो मेरे भाई याद रखिएगा ये बिहार म्यूजियम जो बना हुआ है ये पटना में है, और हम जानते हैं पटना जो कि राज्य की राजधानी है वहां पर होगा। तो यहाँ पर टुगेदर वी आर्ट नाम का एक प्रोग्राम है और इसकी शुरुआत बिहार के पटना के बिहार म्यूजियम में की गई है। कौन सी भारतीय फिल्म ऑस्कर के लिए स्टूडेंट एकेडमी अवार्ड में के सेमीफाइनल में पहुंच गई थी यहां पर? तो स्टूडेंट्स एकेडमी अवार्ड्स की बात हो रही है सर यहां पर। यह ऑस्कर अवार्ड को ही एकेडमी अवार्ड कहा जाता है, लेकिन ये स्टूडेंट कैटेगरी में आता है यहां पर। और एक मूवी जिसका नाम है चंपारण के नाम से, याद रखिएगा चंपारण मटन, ये एक मूवी है जो बेसिकली एक छोटी सी मूवी, एक शॉर्ट मूवी अपने आप में, लेकिन ये दिखाती है कि गरीबी के हालात क्या होंगे और गरीबों के जीवन पर आधारित ये मूवी चंपारण मटन के नाम से जो है ये यहाँ पर स्टूडेंट एकेडमी अवार्ड में शामिल की गई और जो भारतीय फिल्म ऑस्कर के लिए पहुंच गई, यानी कौन से स्टूडेंट ऑस्कर के लिए। दोस्तों की नजर में नीतीश कुमार एक किताब है जो नीतीश कुमार के बहुत सारे फ्रेंड्स के द्वारा मिलकर लिखी गई, उनके जीवन के बारे में, उनकी फ्रेंडशिप के बारे में, और इस किताब को लॉन्च किया है क्योंकि इस समय जेडीयू और आरजेडी गठबंधन में आप जानते हैं, और आरजेडी के सुप्रीमो जो रहे हैं बेसिकली लालू प्रसाद यादव, उनके द्वारा लॉन्च की गई किताब है। इस किताब को किसी एक व्यक्ति ने नहीं लिखा है बेसिकली, ये बहुत सारी अलग अलग व्यूज का कलेक्शन किया गया है जो नीतीश कुमार के बारे में आप जानते हैं। तो लालू प्रसाद यादव ने इस किताब का विमोचन किया है। बिहार में जैव ईंधन प्रोत्साहन पॉलिसी एक्चुअली लाई गई है यहां पर, यानी बायोफ्यूल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी, इसको बढ़ावा देने के लिए सरकार कोशिश कर रही है यहां पर लगातार बायोफ्यूल्स को बढ़ावा देना। वैसे आप जानते हैं हमारी भारत सरकार ने भी अभी जी ट्वेंटी के उपलक्ष्य में ये बात कही थी कि हम बायोफ्यूल अलायंस बनाएंगे, जैसे हमने सोलर अलायंस बनाया हुआ है, वैसे बायोफ्यूल अलायंस भी होगा, हमारा गठबंधन होगा, महागठबंधन होगा। बेसिकली दुनिया के बहुत सारे देश उसके लिए एग्री भी हो चुके हैं। वैसे ही याद रखिएगा बायोफ्यूल प्रमोशन पॉलिसी बिहार लेकर आया जो कि 2023 से लेकर 2028 में 31 मार्च तक रहेगी, क्योंकि हमारे यहाँ फाइनेंशियल ईयर अप्रैल से लेकर मार्च तक होता है। तो बायोफ्यूल प्रमोशन पॉलिसी इकतीस मार्च 2028 तक रहेगी। बिहार में एक पहली बार औद्योगिक विकास रैंकिंग में कौन सा जिला पहले नंबर पर है जहां का इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट सबसे फास्ट है, सबसे तेजी से इंडस्ट्रियली डेवलप हो रही है वहां पर? तो ये बिहार उद्योग विभाग के द्वारा जारी की गई रैंकिंग है। औद्योगिक विकास रैंकिंग में बिहार का सीवान जिला जो होगा वो याद रखिएगा नंबर वन पर होगा। तो बिहार का जो सीवान जिला होगा वो नंबर वन पर होगा इस मामले में, जबकि हम जानते हैं उसके बाद जो नंबर होगा वो पटना का होगा। तो सीवान नंबर वन पर होगा और पटना नंबर दो पर होगा, पटना वन पर नहीं होगा इसके अंतर्गत। चलिए आगे देखते हैं सर, जहानाबाद के बाद बिहार का कौन सा जिला 100% डिजिटल बैंकिंग सुविधा प्रदान करने वाला दूसरा जिला बन चुका है? तो यहां पर जहानाबाद जो आप जानते हैं कि जिला है एक, और इसी जिले से कट करके अरवल को बनाया गया था सर। और उसके बाद अगर हम बात करें 100% डिजिटल बैंकिंग फैसिलिटीज प्रदान करने वाला, तो उसके अंदर आपके पास एक शेखपुरा और एक अरवल आते हैं। ये दोनों छोटे ही जिले हैं अपने आप में, लेकिन 100% डिजिटल बैंकिंग वाले हो गए। अगला क्वेश्चन है, अमृत भारत स्टेशन योजना के पहले चरण में बिहार के कितने रेलवे स्टेशनों को चुना गया? ये क्वेश्चन यहां पर मुझे लगता है कि बिल्कुल रिपीट हो गया है, बट कोई बात नहीं सर, इतने क्वेश्चंस होते हैं कई बार रिपीट आ जाता है, पर हम इसका जवाब याद कर चुके हैं सर। टोटल 86 हैं बिहार से, जिनमें से 49 को सिलेक्ट किया गया पहले चरण के लिए। अगला क्वेश्चन है, लड़कियों और महिलाओं के मासिक धर्म के लिए, लड़कियों और महिलाओं के मासिक धर्म स्वच्छता के लिए जो रोड मैप तैयार किया जा रहा है अगले दो साल में लड़कियों को, महिलाओं को अवेयर करने के बारे में बात चल रही है, उनके मासिक धर्म को लेकर यानी, और ऐसा करने वाली राज्य सरकार ने पूरा रोड मैप बनाया है, यानी पूरी प्लानिंग करी है किस तरह से लोगों को अवेयर करके उनको समझाना है कि किस तरह की चीजें बेटर है उनकी लाइफ के लिए, जीवन के लिए, और ये बात बिहार के द्वारा की गई है। अगला क्वेश्चन है, कौन नालंदा विश्वविद्यालय के नए चांसलर बने हैं? तो जो नालंदा यूनिवर्सिटी आप जानते हैं भाई बहुत फेमस, और बहुत फेमस सिर्फ इंडिया में नहीं वर्ल्ड की फेमस है, और आप जानते हैं इसको जलाया गया था, लेकिन ये बिहार का प्रतीक, भारत का प्रतीक है आज भी, और ये बताता है कि भारत की शिक्षा पद्धति कितनी पुरानी है भारत में। तो यहाँ पर जो नीति आयोग में पहले डिप्टी चेयरमैन रह चुके हैं अरविंद पनगड़िया के नाम से एक्चुअली, तो यहाँ पर उन्हीं को नालंदा यूनिवर्सिटी का चांसलर बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, सरकारी अस्पताल में इलाज के लिए आने वाले मरीजों को मुफ्त दवा उपलब्ध कराने के मामले में बिहार का कौन सा स्थान है? तो जितने लोग बिहार में इलाज कराने आते हैं उनको फ्री मेडिसिन प्रोवाइड करने में राजस्थान नंबर वन पर है, और राजस्थान के बाद बिहार हमारा सेकंड पर आता है। तो राजस्थान के बाद याद रखिएगा बिहार जो है वो दूसरे स्थान पर आता है और राजस्थान जो है वो पहले स्थान पर आता है।
हाल ही में भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के नए अध्यक्ष रवि सिन्हा बनाए गए, वो बिहार के किस जिले से बिलोंग करते हैं? तो रवि सिन्हा जो raw research and analysis wing के अध्यक्ष बनाए गए, याद रखिएगा वो बिहार के भोजपुर जिले से आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, रवि सिन्हा जो हैं बिहार से। तेज प्रताप यादव ने पटना में अटल बिहारी वाजपेयी पार्क का नाम बदलकर क्या रख दिया? एक्चुअली कुछ साल पहले इस पार्क का नाम जो है वो कोकोनट पार्क से बदलकर बिहार में पटना में यानी कि इसका नाम अटल बिहारी वाजपेयी पार्क कर दिया गया था और अब इसे वापस से याद रखिएगा कोकोनट पार्क ही कर दिया गया है बिहार के मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा। तो यहां पर इसे कोकोनट पार्क कर दिया गया। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस खिलाड़ी ने ग्यारहवें एशियन जूनियर वुशु चैंपियनशिप 2023 में सिल्वर मेडल रजत पदक जीत लिया? तो बिहार के एक खिलाड़ी हैं, वुशु एक खेल है, अब कैसे खेला जाता है वो आप एक बार नेट पर देख सकते हैं, आपके पास ऑनलाइन रहते हैं आप लोग। <clears throat> तो बिहार का वो खिलाड़ी जिसने अभी जूनियर वुशु चैंपियनशिप 2023 को जीत लिया, उसमें सिल्वर मेडल को जीत लिया, याद रखिएगा सर उसका नाम क्या होने वाला है, यहाँ पर राहुल कुमार होंगे। तो ये खिलाड़ी जो बिहार के हैं ये राहुल कुमार है भाई, इनका नाम बस याद रखिएगा, एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट नाम होगा, क्योंकि ऐसे लेवल पर भारत के खिलाड़ी बहुत रेयर पहुंचते हैं। वुशु इतना फेमस खेल नहीं है भारत के लिए। बिहार में जातीय जनगणना का जो डेटा होगा वो किस ऐप पर अपलोड किया जाएगा? बिहार में कौन सी जाति कितने लोगों की है, रहते हैं वहां पर, उस बिहार से रिलेटेड कितने परिवार हैं, कितनी जाति के लोग कितने हैं, ये पूरा जो डेटा अवेलेबल होगा फाइनली ये सारा अपलोड किया जाएगा। इस ऐप का नाम होगा बिजागा ऐप। ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, बिजागा ऐप के नाम से होगा। हाल ही में बिहार में कितने पुलिसकर्मियों को राष्ट्रीय पदक से सम्मानित किया गया? तो बिहार के जो पुलिसकर्मी हैं एक्चुअली उसमें बिहार में अलग अलग पुरस्कार दिए जाते हैं। बिहार में जैसे सराहनीय सेवा के लिए पुरस्कार दिया गया, यहाँ पर बिहार में वीरता के लिए पुरस्कार दिया गया, विशिष्ट सेवा के लिए पुरस्कार दिया गया। तो कुल मिलाकर बिहार के 21 पुलिसकर्मी हैं जिनको राष्ट्रीय पदक से सम्मानित किया गया है, याद रखिए भाई। चलिए आगे देखते हैं, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए बिहार के कितने शिक्षक नामित हुए? देखो इस बार नामित तो छह हुए हैं, नॉमिनेट तो छह हुए और इन छह में से याद रखिएगा तीन को मिला, यानी टोटल इस बार 75 पिछहत्तर टीचर्स को नेशनल टीचर्स डे पर नेशनल टीचर्स अवार्ड दिया गया है बिहार भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा, याद रखना। सर आउट ऑफ 75 बिहार से कितने बिलोंग करते हैं? तो बिहार से तीन बिलोंग करते हैं। नामित किए गए थे छह नॉमिनेट, लेकिन उनमें तीन का ही सिलेक्शन हुआ है।
गांधी मैदान तक, दीघा से लेकर गांधी मैदान तक जो पूरा परिकलित परिवर्तन का वर्णन करने के लिए किस नाम का उपयोग किया जा रहा है, यानी कि दीघा से लेकर गांधी मैदान तक का जो सड़क, जो एरिया होगा, अब उसको किस नाम से जाना जाएगा, तो उसे बिहार मरीन ड्राइव कहा जाएगा। तो बिहार मरीन ड्राइव किसे कहा जाएगा, याद रखो, दीघा से लेकर गांधी मैदान तक के रास्ते को, सड़क को, इसको परिवर्तन को परिकलित करने वाला, वर्णन करने वाला ये होगा यहां पर। अगला सवाल है, बिहार में बोली जाने वाली कौन सी दो बोलियां विलुप्त होने के कगार पर हैं? तो बिहार की दो ऐसी भाषाएं जिनको कहा जा रहा है कि वो जल्दी ही विलुप्त हो जाएंगी। वैसे आप जानते हैं थारू जाति है एक, और ये उत्तर प्रदेश में काफी बड़ी संख्या में रहती है, लेकिन <clears throat> बिहार में भी इस जाति के कुछ लोग आपको मिलेंगे। और सुरजापुरी जो भाषा है ये एक्चुअली आपको किशनगंज, अररिया इस साइड जो पूर्वो जो पूर्व वाला बिहार है वहां पर मिलेगी, और एक थारू जाति मिलेगी। ये दोनों जो भाषाएं हैं ये विलुप्त होने की परिस्थिति में पहुंच चुकी है लगभग, क्योंकि अलग अलग भाषाओं का कॉम्बिनेशन है ये। अगला है, बेफिक्र ऐप को लॉन्च करने का उद्देश्य क्या है? ये जो B E F I Q R के नाम से एक ऐप लाया गया, एक्चुअल में बिहार में जो सूखा पड़ता है या बाढ़ आ जाती है बिहार के अंदर, उसके बारे में लोगों को पहले से अवेयर करना होगा और इसके लिए एक ऐप बनाया गया है ताकि इसके प्रभाव को कम किया जाए। बाढ़ और सूखे के प्रभाव को कम करने के लिए बेफिक्र ऐप लॉन्च किया गया है। तो ये है आज की क्लास, और उसके बाद इसके आंसर की भी मैं आपको दूंगा, तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको यहाँ अवेलेबल होगी। ये 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको कराया अगस्त 2023 मंथ के, और जल्दी ही इसके बाद हम सितंबर 2023 की भी बात कर लेंगे आपके साथ। Thank you everyone, thank you so much.